हेलो स्टुडेंट्स वेल्कम टू आर्थी एडुकेशन वर्ड देयर स्टुडेंट्स इस वीडियो में हम आपकी जो कक्षादस की सामाजिक विज्ञान में से की वर्क सीट आई है वर्क सीट नमबर 28 और जिसकी डेट है 8 सेप्टेंबर 2020 उसको पढ़ेंगे और उसके सारे प्रिश्णों के उत्तर करेंगे बच्चों देखो इसकी थोड़ी सी क्वालिटी आपकी वर्क सीट की ऐसी आई है मैं डेस्क्रिप्शन में आपको लिंक देदूंगी महां से डाउनलोड करके आप देख सकते हैं ठीक है इसको आपको बता देती हूं देखे वैस्वी करण और भारती अर्थ विवस्था विदेश विवपार और बहुरास्टे कंपनिया यह है आपका टोपिक जो आपका अर्थ सास्त्र विशे से है यह आपका यह टोपिक लिया गया है अब इसमें दिया गया है बीसवी सताबदी के मध्य तक उतपादन मुख्य तर देशों की सी ाने पूराफ के लिवर शेल गया है वह अपनी खेल वलाथ। और तयार वस्तों का आयत होता था, मतलब जब तक ये बहुरास्टे कंपनी नहीं आये थी, जिसको आप कहते हो, क्या कहते हो, MNC, है ना, मल्टी नेशनल कंपनी, है ना, हिंदी में उसको बहुरास्टे कंपनी बोलते हैं, आप बोलते हो ना, कि हमारा भाई तो MNC में काम कर तो उसका मतलब यह होता है कि वह एक से अधिक देशों में जो पादन पे नियद्रन करती है और उसमें स्वामित्र रखती है वह होती है बुरुरास्टे कंपनिया उससे पहले जो भारत जैसे जो देश थे ना कच्छामाल और खात्यपरदार्थ महां से निर्यात होते थे मतलब और तैयार वस्थों का आयात होता था मतलब जो तैयार हो जाती थी उसको मंगा लेते थे और जो कच्छामाल है उसको दे देते थे उत्पादन लागत कम करने और अधिक कमाने के लिए बुरुरास्टे कंपनियां उन देशों में कारेल ले और उत्पादन के लिए कार खाने लगाते थी जहां उन्हें सस्ता स्रम वे अन्य साधन मिल जाते थे क्योंकि अब तुम एक बाद बताओ एक कंपनी है भारत की है ना और वह पाकिस्तान में उसको बिजनिस करना है और यहां से इस अब कुछ बना बना के भीजेगी तो उसमें भूत लागत आएगी तो क आप लोकल लोग मिल जाएंगे उसको कम कीमत में और वहां पर समान तीयार करके और अराम से उसको ना उसको लाने ले जाने की कोई कोस्ट भी ने पड़ेगी ठीक है तो इस तरीके से उन्हें साधन मिल जाते थे अब देखो बहुराश्टे कंपनियां वस्तों और सेवाओ को उत्तपादन वेश्वएक इस तर पर कर अपा रही थी मतलब जो भी कोई चीज होती थी और उसकी सर्विस देनी है तो उसको अब वर्ड लेबल पे कर रही हैं है आज की ताइम में कर रही हैं सब कुछ की वर्ड लेबल पर होता है गलोबल ही होता है सब कुछ भूमी On-Machine या कोई और उपकरण में खर्च करते हैं कोई पैसा खरीदते हैं उसको तो उसमें जो हम उसके से जो हम खरीदते हैं उसे बोलते हैं इस्थाने कंपनियों के साथ साजहधारी द्वारा आपूर्ती के लिए इस्थाने कंपनियों का इस्तमाल करके इस्थाने कंपनियों के निकट पृतिस प्रदा करतके तता उने खरीद करके भूरास्टे कंपनियां दूरस्त इस्थानों के उत्पादन पर अपना प्रभाव अब क्या हो रहा है जो इस्थानिय कंपनी है जो कोई लोकल कंपनी होती है जिसको आप लोकल कहते है वो इस्थानिय है मैं तब आसपास की जो होती है उसको कहते है लोकल का मतलब खराब से कभी नहीं होता जैसे कहते है अरे भई लोकल माल है लोकल का मतलब होता है यही आसपा अपने प्रभाव जमारीं आपना प्रुभाव जगहें बढ़ दोने बवगते जर्चे के तो अपने अपने ने जंगे देगन होगारा है जो माप एच्छे चल रही होती है और क्या होता है अब उनकी कंपनी वह तो लोकल तो रही नहीं अब उनकी कंपनी पढ़िया चल जाती है ठीक है आप देखते हैं विदेश व्यपार विबिन देशों को आपस में जोडने का मुख्य मादम रहा है अगर हम विदेश में जाते हैं तो इसी तरीके से विदेशों से बहुत सारी चीजह है तो उससे हम जुड़ जाते हैं व्यापारी खिट के कारण ही इस्ट इंडिया कंपनी भारत की और आकर्शित हुई हम सबको पता है क्योंकि वह बिजनिस करने आई थि और अपने बिजनिस करने की वज़े से इंडिया की तरफ आई कि यहां पे बहुत मसाले हैं, है ना मसालों का तो करना यही थी वह सबसे पहले, वास्तों में विदेश व्यपार अपने देश के बजारों से बहार बजारों में पहुचाने के लिए उत्पादकों का एक अफसर परदान करता है, हाँ यह सच है जो वि प्रम आपको लगेंगा की चालों करने है सलेंटेन के लिए थी रख अपने के लिए वी यह साहिक होता है और यह बचाने को आपने में को पाइदा में रख और बजारों को जोड़ने में सहक होता है भी सच है कि विदेश वेपार चलो ये इस्ट इंडिया कंपनी की अगर हम भात छोड़ दे तो क्या करता है लोग आपस में अब सारे के सारे देश भारत हो या कोई भी देश हो विकास सीलो विक्सितों सब एक दूसरे से जुड़े हुए बजार के माध्यम से तो अब यह जो आप देखते हैं केस स्टेडी दी हुई है होंडा कंपनी ने 19 जन्वरी 1984 में गुड़गाओं हरियाना में हीरो समय के संस्थापक ब्रजबोहन माल मुंजाल के साथ मिलकर हीरो होंडा कंपनी की स्थापना करी है यह हीरो होंडा का दे रख है गुडगाओं में लगी थी 1984 मे जो हीरो गुरूप है उनके संस्थापक थे ब्रजमोहन लाल मुंजाल उनके साथ मिलकर लगाई 2.8 बिलियन अमरीकी डोलर का निवोस कर इस कंपनी की सुरुवात करी गई कितना पैसे लगा 2.8 बिलियन अमरीकी डोलर चेक है अब 2010 में कंपनी के करीब 45 लाग दुपईया वाहन भारत में बेच आप देखो उस कंपनी ने भारत में भारत के साथ मिलके करा हीरो के साथ तो उसको कितना फायदा वह 45 लाग उसने स्कूटर नी मोटर साइकल मोटर साइकल बेची हीरो उन्डा के आती है जो भारत के तेजी से बढ़ते हुए बजार का 48% मतलब 48% बज 2014 में क्या हुआ हो उन्डा ने अपने शेयर हीरो को दिए ठीक है यह है के सिस्टरी आप देखो इसमें कोशन आंसर से बच्चों आपको मुझे पता है दुंदला चमक रहा है क्योंकि वर्क सीटी ऐसी है मैं इसके कोशन आंसर आप उसको कर लेना वो बिल्कुल क्लियर चमक और विदेशी निवेश में क्या अंतर है तो आप इसको इस तरीके से समझेए विदेशी वेपार में दो देशों के बीच में आपस में कच्चे माल और तयार वस्तों का आयात निर्यात होता है मतलब विदेशी वेपार क्यों होता है एक दूसरे से बिजनिस करना उसको मैं मैंने खच्चा माल दे दिया और उसने मुझे तयार माल दे दिया जबकि जो विदेशी निवेस होता है उसमें क्या होता है बहुरास्टे कंपनिया द्वारा देश में आकर भूमी भवन मसीन या कोई अन्य अपकरण को खरीद लेती है तो उस निवेस को जो वो इन्वेस्ट किन वस्तों का उत्पाद करती है तो हम लिख सकते हैं अराम से वहां रहे हैं तो बहुरास्टे कंपनिया एक से अधिक देशों में उत्पादन वर नियंतरन रखने वाली कंपनिया होती है एक से ज्यादा देशों में क्या करती है प्रोडक्शन भी करती है और क्या कंपनिय तो हमने दो दे दिया बहुत सारी कंपनी जा बचों आप देखते हैं तो फोर्थ कोशन एज बहु रास्टे कंपणियों द्वारा विकाससील से में कार खानों की स्थापना का मुख्या उदेश से उत्पादन लागत कम करना और अधिक लाग कमाना क्योंकि यहां पर उन्हें सस्ता श्रम और अन्ने साधन मिल जाते हैं तो इस वज़े से लगाते हैं भवर रास्टे कंपने विकास सहिल देशों में कार खाने ठीक है बच्चों तो यह थी आज की आप में विडायू और टो यह थी आप तो यह थी आज थी आजिए प्सक्ट तो यह थी आज तो इस भी हैं क्यों एंग तो यह थी आज़िए तो यहीन आज